नमस्कार साथियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज की इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपके कौन से एग्ज़ाम्स जो कि 100 दिन में, जैसा कि आप सब जानते हैं कि माननीय योगी जी ने शपथ लेने के बाद आयोग को फटकार लगाई है, साथ ही साथ ये भी कहा कि पुरानी भर्तियों को 100 दिन में पूरा करने का कष्ट करें। इन पुरानी भर्तियों पर 35 से 36 लाख स्टूडेंट हैं जो अपनी भर्ती को लेकर सीरियस हैं और तैयारी कर रहे हैं और उन्हें सिर्फ एक ही बात की चिंता सताती रहती है कि एग्ज़ाम डेट हमारी कब आएगी। उन्हीं एग्ज़ाम्स में आप सबका एक एग्ज़ाम है forestguard. तो आज का टॉपिक अपना ये है कि आयोग अब कौन सा जेई के बाद कौन सा एग्ज़ाम है जो पहले कंडक्ट कराएगा, forestguard, एएसओ या फिर बीडीओ री एग्ज़ाम। देखिए, वैकेंसी जो forestguard की 2019 में निकली थी और बीडीओ की वैकेंसी 2018 में निकली थी और एएसओ भी एग्ज़ाम आपका पेंडिंग काफ़ी टाइम से चल रहा है, आप सब जानते हैं। forestguard के लिए आप सबने काफ़ी धरना प्रदर्शन दिए, ट्विटर अभियान भी चलाए और forestguard के लिए बच्चे अभी भी काफ़ी सीरियस हैं एग्ज़ाम डेट को लेकर। जो भी शुभचिंतक इस वैकेंसी को लेकर चिंतित हैं वो आप चिंता करना छोड़ दें, क्योंकि आप सबको मैं बता दूं कि आपका एग्ज़ाम जेई के बाद सिर्फ और सिर्फ forestguard की एग्ज़ाम डेट लगेगी और वो जल्द से जल्द आपका जून माह या मई माह के लास्ट में आपको देखने को मिल सकता है। तो आप अपनी तैयारी को बरकरार रखें, सुचारू रूप से चलाते रहें और जिन भी भाई बंधु की तैयारी अच्छी हो चुकी है वो आप प्रैक्टिस सेट लगाना शुरू कर दें और प्रैक्टिस सेट में कोशिश करें, जब आप प्रैक्टिस सेट लगाएं तो आप अपने मस्तिष्क को बिल्कुल वैसा ही फील कराएं जैसा कि आप एग्ज़ाम हॉल में forestguard का एग्ज़ाम देंगे। कोशिश करें अच्छे से अच्छे मार्क्स लाने की। मैंने आपको पहले ही बताया कि इस चैनल पर 17 तारीख को एक forestguard का इंटरव्यू आने वाला है और आप सबसे मेरी यही कामना है कि थोड़ा सा सपोर्ट आप चैनल को कर दें, जिससे कि बन के सब्सक्राइब पूरे होने के बाद मैं उस लड़के का लाइव इंटरव्यू करा सकूं और आपके सवालों का जवाब आपको मिल सके। क्योंकि आप ऐसे अगर आप पूछेंगे तो मेरे को फिर आपके क्वेश्चन एक रजिस्टर या कॉपी पर नोट डाउन करने होंगे, उसके बाद मैं उस वीडियो को रिकॉर्ड कर पाऊँगा। साथ ही उस टाइम इंटरव्यू थोड़ा कम समय का हो सकता है। यदि आप लाइव इंटरव्यू देखेंगे तो मैं एक आवर तक का इंटरव्यू करा सकता हूं। तो आप सब जानते हैं कि आप सबके घर में 4 से 5 टच स्क्रीन मोबाइल हैं। कोशिश करें, यदि आप कोशिश करेंगे तो सब कुछ जायज़ है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने की कोशिश करें। ज़रूरी नहीं है आप वीडियो को देखें, लेकिन सब्सक्राइब करने के बाद क्या है, यूट्यूब गाइडलाइंस के अनुसार यूट्यूब पर लाइव स्टूडियो खुल जाता है और मैं लाइव वीडियो रिकॉर्ड कर सकता हूं। तो आप सबसे गुजारिश है कि आप सब इस मुहिम में अपना हिस्सा लें और जल्द से जल्द बन के सब्सक्राइब पूरे करने की कोशिश करें। देखिए, अभी तक जो आयोग का कहना है कि मैं कौन से एग्ज़ाम्स को पहले कंडक्ट कराऊंगा, forestguard, एएसओ या फिर बीडीओ री एग्ज़ाम। आयोग का कहना अभी तक यही रहा है कि जो भी एग्ज़ाम यानी कि पेंडिंग में पड़े हुए हैं और उनकी एग्ज़ाम डेट कई बार लग चुकी है, जो किन्हीं कारणों की वजह से डिले हो जाती है, तो उन एग्ज़ाम्स को मैं पहले कराऊंगा। जैसा कि आप सब जानते हैं कि जेई की एग्ज़ाम डेट कई बार लग चुकी है और जो 2 अप्रैल को होना था यूपी बोर्ड के चलते एग्ज़ाम्स के, उसको डिले करके यानी जेई का एग्ज़ाम अब 16 अप्रैल को कंडक्ट कराए जाने के लिए निर्णय लिया गया है। इसके बाद आप सबको मैं फिर से बता दूं कि आपका एग्ज़ाम डेट अब forestguard की ही आएगी और किसी एग्ज़ाम को अभी नहीं कराए जाने के चांस लग रहे हैं, क्योंकि फॉरेस्ट के लिए बच्चे काफ़ी सीरियस हैं और धरना प्रदर्शन भी कर चुके हैं। जेई की एग्ज़ाम डेट आप सब जानते हैं कि ऐसे तो नहीं मिली थी, जेई के बच्चों ने काफ़ी धरना प्रदर्शन किया था और एकत्रित संख्या में, भारी संख्या में एकत्रित हुए थे, तब उन्हें ये डेट देखने को मिली थी। तो मुझे ऐसा लगता है कि अब आपको किसी प्रकार के धरना प्रदर्शन या ट्विटर अभियान चलाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि योगी जी ने आयोग को फटकार लगाई है और 100 दिन में पुरानी भर्तियों को लंबित करने का निर्णय करने को कहा है। तो अगर ऐसा सब कुछ अच्छा चला तो आपका एग्ज़ाम बहुत जल्द कंडक्ट होगा और जेई के बाद आपका forestguard का ही एग्ज़ाम होने वाला है। दोस्तों, मेरे द्वारा दी गई आपको जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि मैंने आप सबसे वादा किया है कि मैं वीडियो के लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा। हो सकता है वो क्वेश्चन है यूपी जी के या जी के या रीजनिंग या हिंदी, किसी भी इन तीन सब्जेक्ट जो forestguard में आने हैं इन्हीं से रिलेटेड वो क्वेश्चन होगा। और जो भी भाई बंधु उस क्वेश्चन का आंसर ईमानदारी से देंगे, मैं उनका नाम नेक्स्ट वीडियो में अनाउंस करूंगा। तो कल का मेरा क्वेश्चन था कि यूपी के राष्ट्र, राष्ट्रीय पशु है जो, उसका नाम क्या है प्लस उसका वैज्ञानिक नाम क्या है। तो कई भाई बंधुओं ने उसका कमेंट में जवाब अच्छी तरीके से दिया और इस जवाब से मुझे लगता है कि वो भाई बंधु वाकई में सीरियस हैं forestguard की डेट को लेकर, उनकी तैयारी काफ़ी अच्छे लेवल की है। यदि एग्ज़ाम मई लास्ट या जून में हुआ तो वो पक्का सिलेक्शन लेंगे। उनके नाम है हरी सिंह कुशवाहा, इनको दिल से धन्यवाद, इन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से जवाब दिया है। साथ ही अगला जवाब आया है रोहित कुमार यादव, इनका भी अच्छा जवाब था, दिल को धन्यवाद इनको भी। सचिन कुमार, ये लड़का एक ऐसा है जो कि काफ़ी डीप तैयारी कर रहा है, क्योंकि मैंने पिछला वीडियो में जो क्वेश्चन पूछा था उसका भी इसने गहराई से आंसर दिया था और इसका भी गहराई से आंसर दिया। साथ ही बीनू सिंह ने भी बहुत ही अच्छा जवाब दिया है, इन सभी को दिल से धन्यवाद। और आज का क्वेश्चन आप सभी का जो है कि उत्तर प्रदेश से जब उत्तराखंड राज्य को अलग किया गया तो कितने जिलों को काटकर उत्तराखंड राज्य उत्तर प्रदेश से अलग किया गया। इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है बिल्कुल ईमानदारी से। जो भी भाई बंधु इसका जवाब देंगे उनका मैं नेम अगली वीडियो में अनाउंस करूंगा। तो दोस्तों, कैसा लगा आप सबको वीडियो? यदि आप भी कोई आपका डाउट बचता है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, उसका जवाब मैं आपको ज़रूर दूंगा। धन्यवाद।